हेलो एवरीवन, आज हम छठी कक्षा की उड़ान कार्यपुस्तिका के विषय भूगोल के कार्यपत्रक चार और पाँच को सोल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो देखिए, शुरुआत करते हैं कार्यपत्रक चार और यहाँ इसकी दक्षता दी गई है कि आप क्या सीखेंगे। आओ दिए गए चित्र की सहायता से विभिन्न भौतिक स्वरूपों जैसे पर्वत, पठार, मैदान, नदियों, मरुस्थल आदि को पहचानें तथा ज्ञात करें कि कैसे ये मानवीय क्रियाओं को प्रभावित करते हैं। तो अब यहाँ पर देखो एक चित्र दे रखा है बच्चों, इसमें मंडल दे रखे हैं। ये वायुमंडल है, ये स्थल मंडल है और ये है जलमंडल। अब आगे यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए हैं। पहला क्वेश्चन तो ये है कि इस चित्र में आप क्या-क्या देख पा रहे हैं। तो एक बार दोबारा से देखिए, इस चित्र में आपको क्या-क्या नज़र आ रहा है। हम्म, और मुझे बताइए। इसमें हमने मंडलों के बारे में जो है मंडल देख रहे हैं हम। जल मंडल है, स्थल मंडल है और यहाँ देखो वायुमंडल भी है, है ना। तो इसमें मंडल दिखाई दे रहे हैं और जो जलमंडल है उसमें मछलियाँ तैरती हुई दिखाई दे रही हैं। वायुमंडल में यहाँ पर देखिए आसमान में जो है पक्षी उड़ रहे हैं, है ना। यहाँ स्थल मंडल में भी जो है बहुत सारी चीज़ें हैं देखने को। यहाँ पर पक्षी के अलावा जो है पशु हैं, यहाँ पर पक्षी तो वायुमंडल में ऊपर उड़ रहे हैं। यहाँ पर हाथी है, ये भैंस है, यहाँ पर हिरण है, ये गेंडा है, ये ऊँट है, है ना। तो इस तरह से हम इसमें काफ़ी चीज़ें देख रहे हैं। जो भी चीज़ें आपको दिखाई दे रही है बच्चों, वो आपको यहाँ पर लिखनी है। आगे है सजीव और निर्जीव वस्तुओं की सूची बनाओ। तो सजीव वस्तुएं कौन-कौन सी देख रहे हैं और निर्जीव कौन-कौन सी है, तो उसकी सूची बनानी है, वो लिखना है हमें। जैसे एक बार चित्र दोबारा से दिखा देती हूँ मैं आपको यहाँ पर। सबसे पहले हम सजीव वस्तु देखते हैं। देखो सजीव वस्तुओं में हम पक्षी देख रहे हैं, है ना। और हमें यहाँ पर ऊंट दिखाई दे रहा है, ये हाथी है, ये हिरण है, ये भैंस है, यहाँ पर ये गेंडा है। तो इस तरह से सजीव वस्तुओं में ये मछली है, है ना। ये सारी सजीव वस्तुएं हैं। अब इसके अलावा जो निर्जीव वस्तु है उसमें ये बादल हैं, पहाड़ हैं, है ना। और बताओ, हम्म, मिट्टी है, जमीन यानी मिट्टी है, ये घर बने हुए हैं, ये यहाँ झोपड़ियाँ बनी हुई है, ये सब निर्जीव वस्तुएँ हैं। और ये जो पेड़ पौधे हैं ना बच्चों, ये सजीव है, ठीक है, ये सजीव में आएँगे। तो पेड़ हैं, पौधे हैं, ये सजीव में आ जाएँगे। तो जो जो वस्तुएँ हम सजीव देख रहे हैं उसमें हम देखिए क्या लिखेंगे। हमने पक्षी देखे हैं, है ना, इसके अलावा हिरण है, भैंस, हाथी, और क्या देखा है बताओ? हम्म, ऊंट, गेंडा, पेड़ पौधे, है ना, पेड़ पौधे सजीव में आते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने देखी हैं। अब निर्जीव की बात आ जाती है तो निर्जीव में हमने क्या क्या देखा बताओ? बादल देखे, पहाड़ देखे, मिट्टी देखी, मिट्टी, और घर देखे, झोपड़ी देखी। इस तरह से आप ये लिख सकते हैं। आगे आ जाता है यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन कि क्या आप जंगली और पालतू जानवरों की सूची बना सकते हैं? जंगली जानवर कौन से हैं उनमें से और पालतू जानवर कौन से हैं? तो जंगली जानवर में तो इसमें शेर है जिसको हम पालते नहीं हैं, गेंडा है और है हाथी। वैसे सर्कस में हाथी पाला भी जाता है, ऐसी बात नहीं है। और है हिरण, ये आ जाते हैं। हाथी को वैसे आप पालतू में भी लेकर आ सकते हो क्योंकि जो सर्कस में है वो हाथी को भी पाल लेते हैं, है ना। और नहीं तो अब आप इसमें भैंस लिख सकते हैं, भैंस है, ऊँट है, जो ये पालतू जानवर है उसमें ये आ जाते हैं। आगे है यहाँ पर कि हमें जल कहाँ से प्राप्त होता है। जल जो है बच्चों हमें नदी से प्राप्त होता है, नदियों से, वर्षा से भी हमें जल मिलता है, कुओं से हमें जल मिलता है, है ना, कुओं से, ऐसे लिखेंगे। अब आगे आता है कि विभिन्न परिमंडलों के नाम लिखें। अब परिमंडल देखें ना हमने, यहाँ पर तीन परिमंडल दे रखे हैं, एक इसके अलावा एक और जैव मंडल भी होता है जो दे नहीं रखा। तो हम परिमंडल में लिखेंगे, एक तो है स्थल मंडल, एक है जल मंडल, एक है जैव मंडल और एक है वायुमंडल। ये हमने लिख दिए हैं चारों मंडल। अब आगे कहा इसने कि परिमंडलों से संबंधित विशेषताओं का मिलान करें। देखो चारों मंडल ये यहाँ पर भी दिखा रखे हैं। इसकी विशेषताएँ क्या क्या हैं? अब जैसे स्थल मंडल है तो स्थल पर तो हम, हमें जो है घर, खेत, मैदान ये होता है, ठीक है। जलमंडल में मछली होती है, वायुमंडल में बादल और जीवनदायिनी गैसें होती है, और जो जैवमंडल है ना वो जीव जंतु और पेड़ पौधे होते हैं। अब आगे इसने कहा है कि बच्चों हमने विभिन्न परिमंडलों के बारे में पढ़ा है, अब आप बताइए कि हम किस परिमंडल पर निवास करते हैं। तो इसका जो आंसर आएगा वो है स्थल मंडल। हम स्थल मंडल पर निवास करते हैं, यहाँ जाएगा स्थल मंडल। अब आगे है यहाँ पे पृथ्वी का वह सीमित भाग जो स्थल, वायु एवं जल से मिलकर बना है और जीवन संभव बनाता है, डैश कहलाता है, तो वो जैव मंडल कहलाता है बच्चों। ये जैव मंडल आएगा यहाँ। शेर जंगली जानवर है, ये सही है या गलत है? ये सही है। वर्षा केवल पर्वतों पर ही होती है, हाँ या नहीं? नहीं, केवल पर्वतों पर ही नहीं होती, वर्षा तो मैदानी क्षेत्रों में भी होती है, है ना? तो ये नहीं आएगा यहाँ पे। अब आगे आ जाता है, ये कार्यपत्रक पाँच दिया गया है और इसमें दक्षता दी गई है कि विश्व के मानचित्र पर महाद्वीप और महासागरों को चिन्हित करें। तो अब देखो बच्चों, इसमें है, जो है हम महाद्वीप और महासागरों के बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले तो मैं एक बात बता दूं आपको कि विश्व में सात महाद्वीप हैं और पांच महासागर हैं। ये महाद्वीप सात हैं और महासागर है पांच। ये आपको याद रखना है, जीके का क्वेश्चन भी हो सकता है ये है ये मतलब आपके लिए। और अब यहाँ पर देखिए एक बार पहचान करवा देती हूँ मैं। सबसे पहले हम करेंगे महासागर और महाद्वीप हैं, तो इसमें महाद्वीपों को देखेंगे कि कौन-कौन से महाद्वीप है। सात महाद्वीप हैं। अब देखिए मैं एक एक करके बताती हूँ कि कौन-कौन सा है। पहला है यहाँ पर एशिया महाद्वीप, ये है पहला। दूसरा है अफ्रीका महाद्वीप, ये जो ग्रीन में आप देख रहे हैं ये अफ्रीका महाद्वीप है। और तीसरे नंबर पर आ जाता है, ये देखिए, ये है तीसरे नंबर पर उत्तर अमेरिका। और ये है चौथे नंबर पर दक्षिण अमेरिका, चार नंबर दे देते हैं इसको। पांचवा जो है महाद्वीप है, यहाँ पर देखो एंटार्क्टिका, ये पांचवा, यहाँ पाँच नंबर दे देते हैं इसको। छः नंबर पर है यूरोप, यहाँ पर ये देखो ये है यूरोप छः नंबर पर। और सातवां है ये यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, ये सातवां महाद्वीप है। तो ये सात महाद्वीप हो गए। अब इसके अलावा अब हम पाँच महासागर के बारे में मैं बताती हूँ। पाँच महासागर कौन कौन से हैं। पहला देखिए एक बार, ये है प्रशांत महासागर, जो ये आपको दिखाई दे रहा है ग्लोब पर, कुछ तो हिस्सा इसका यहाँ है और यहाँ पर देखो ये प्रशांत महासागर है। दूसरे नंबर पर है एटलांटिक, यहाँ देखो ये जो सागर है सारा ये एटलांटिक है दूसरे नंबर पर। तीसरा है हिंद महासागर, यहाँ पर देखिए ये जो एरिया है सारा ये हिंद महासागर का है। और फिर है इसके बाद एंटार्क्टिक, यहाँ पर आर्कटिका, आर्कटिक ये रहा आर्कटिक महासागर, ये रहा, ये है, ठीक है। ये चार नंबर पर है आर्कटिक। और आर्कटिका के बाद है पांचवा है ये देखिए यहाँ पर ये दक्षिणी महासागर, ये पाँच नंबर पे है। तो इस तरह से हमने पाँचों महासागर और सातों महाद्वीपों के बारे में जाना। अब यहाँ पर देखो बच्चों, इसने लिखा है कि उपरोक्त मानचित्र को ध्यान से देखें और दिए गए विश्व के मानचित्रों पर अंकित स्थानों पर महाद्वीपों और महासागरों के नाम लिखें। जैसे संख्या पाँच अंटार्कटिका और वर्ण ई दक्षिणी महासागर को दर्शाती है। तो यहाँ देखो इसने कहा है, ये देखिए ये सात महाद्वीप हैं, इनके नाम लिखने हैं, इसने ऐसा कहा है। तो देखिए एक पर ये था एशिया, है ना। नंबर दो पे मैंने क्या बताया बताओ, याद हो गया था क्या? अफ्रीका। नंबर तीन पे है उत्तरी अमेरिका, ये उत्तरी अमेरिका है।
ये ये नंबर चार, ये जो है ना, ये दक्षिणी अमेरिका है, ठीक है। और ये नंबर पाँच जो है वो है एंटार्क्टिका, एंटार्क्टिका। यहाँ पर देखो ये नंबर छः नज़र आ रहा है ना, ये है यूरोप, यहाँ हम लिखेंगे यूरोप। और उसके बाद सात नंबर जो ये नज़र आ रहा है आपको, ये है यूरोप। ये हो गए, हमने नाम लिख दिए हैं इनके। अब आगे यहाँ महाद्वीपों के नाम भी पूछा है इसने, तो उसमें हम लिखते हैं जो ए है ये वाला, यहाँ पर तो है प्रशांत, प्रशांत महासागर है, कुछ एरिया यहाँ पर भी प्रशांत महासागर का है, ठीक है। और ये बी जो है यहाँ पर है एटलांटिक, एटलांटिक महासागर। और इसके बाद सी जो है ना बच्चों, यहाँ पर हिंद महासागर है। ये जो डी देख रहे हैं आप, ये आर्कटिक महासागर है यहाँ ऊपर। और यहाँ पर नीचे जो ई है ना बच्चों, ये रहा यहाँ, यहाँ पर दक्षिणी सागर है, दक्षिणी सागर। तो ये हो गए पांच महासागरों के नाम। अब आगे तो बच्चों आ जाता है राजनीतिक शास्त्र, और राजनीति शास्त्र जो है हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।